आज मैं बना रही हूं दही चावल इसको खाने के लिए बहुत टेस्टी और हेल्दी भी है नमस्कार भूमिज कीचेन में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपने अगर अभितब सब्स्राइब नहीं किया है तो सब्स्राइब करके बेल आइकॉन दबा ले और अल चावल जो है अच्छा बनता है तो इसमें हम दही डालेंगे एक बोल जही चावल बनाते समय आप कुछ बातों का अगर आप धियान रखे तो आपका दही चावल भी उतना ही टेस्टी बनेगी इसमें हम नमक डालेंगे एक चमाच तो चावल जो है थोड़ा उभर कूट हो करीब पाने डालेंगे तो चावल जो है थोड़ा सा थंडा भी होना चाहिए एकदम थंडा ही होना चाहिए गरम तो बिल्कुल भी दही चावल ना बनाएं क्योंकि आप गरम चावल में बनाएंगे तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं लेगए और खाने के लिए स्वादिश नहीं बनेगा है कि इसमें हम आधा कोप के करीब अनार के दाने ले रही हूं में अनार के दाने के जगह पर आप अंगूर भी मिला सकते हैं काटके हरी अंगूर तो अनार का दाना जो है इससे आपको मिठा टेस्ट आएगा और धही खटा खता मिठा दोनों टेस्ट आएगा और इसमें हम थोड़ाशा चूंक लगाएंगे तो चूंक से थोड़ाशा तित्र ह्याफ्टम आपको मिलेगा इसमें हाम हरी मिर्च कतीहिं में एक ले रही हुँ इसमें थोड़ाशा जीरा और थोड़ाशा शर्म के दाने और इसमें रिफढ़ सेनफ़़ायु ले लीजिए आप रिफढ़ायु सौर्बावर के सर्माइड डाने और फिर सोइबिन वकाई इस्तीकर इसस्तामल करें शर्माइब का तेल ना लें या फिर आप इसमें घी से छौन का लगा सकते हैं तो अभी थोड़ा सा इसको रोष्ट करेंगे थोड़ा सोसो के दाने और जीरा चटकने लगे तब इसमें करीपता मिलाएंगे और उपर से हम चौक लगा देंगे दही चावल बनाने का सही समय जो है बहुत जादा गर्मिया होती है बहुत जादा बाहर धूप हो रहा है उस समय आप बना सकते हैं तो चौक लगाने के बाद एक ढकन से ढक देंगे फिर कुछ मिलिट के बाद इसको खोल के अच्छे से बिक्स कर लेना है वीडियो अगर पसं किन है तो मुझे कॉमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं थैंक्यू अ